राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल Shanti Ganga पर स्वागत है। Bageshwar balaji महाराज की जय। दोस्तों, यदि आप भी Bageshwar balaji महाराज के भक्त हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए।
तो इस वीडियो में बात करेंगे 10 ऐसे चमत्कारी मंत्रों के बारे में जो आपको हर संकट से मुक्त कराएंगे, हर संकट से आपको बचाएंगे और आपके घर में खुशियां तुरंत लौटेंगी, आपके जीवन में खुशियां तुरंत लौटेंगी। जी हाँ दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। 10 ऐसे चमत्कारिक मंत्र मैं आज आपको बताने वाली हूँ। आप यथाशक्ति यथा समय आपकी जैसी भी परिस्थिति है उसके अनुसार आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं और अपने जीवन में चमत्कार देख सकते हैं दोस्तों। और इसके लिए आपका मन बहुत ही शुद्ध होना चाहिए, ये भी आप ध्यान रखें दोस्तों। वीडियो में अंत तक बने रहिए। दोस्तों, हिंदू धर्म के 10 चमत्कारी मंत्र कौन-कौन से हैं? मंत्र का अर्थ होता है दोस्तों मन को एक तंत्र में बांधना। यदि अनावश्यक और अत्यधिक विचार उत्पन्न हो रहे हैं दोस्तों और जिनके कारण चिंता पैदा हो रही है, तो मंत्र सबसे कारगर औषधि है। आप जिस भी इष्ट की पूजा, प्रार्थना या ध्यान करते हैं उसके नाम का मंत्र जाप कर सकते हैं। मंत्र तीन प्रकार के होते हैं दोस्तों, सात्विक, तांत्रिक और सावर। सभी मंत्रों का अपना अलग-अलग महत्व होता है दोस्तों। प्रतिदिन जपने वाले मंत्रों को सात्विक मंत्र माना जाता है। आइए जानते हैं ऐसे कौन से मंत्र हैं जिनमें से किसी एक को प्रतिदिन जपना चाहिए, जिससे मन की शक्ति ही नहीं बढ़ती बल्कि सभी संकटों से मुक्ति भी मिलती है। दोस्तों, इन मंत्रों की जप का स्मरण के वक्त सामान्य पवित्रता का ध्यान रखें, यानी कि जब भी आप इन मंत्रों का जाप करते हैं या याद करते हैं, स्मरण करते हैं इन मंत्रों का, तो आपको सामान्य पवित्रता का ध्यान रखना चाहिए। जैसे घर में हो तो देवस्थान में बैठकर करें, कार्यालय में हो तो पैरों से जूते चप्पल उतार कर इन मंत्र और देवताओं का ध्यान करना चाहिए। आप यदि आप अपने ऑफिस में बैठे हैं या किसी अपनी दुकान में शॉप पर बैठे हैं तो आप अपने जूते चप्पल उतार दीजिए, अपनी चेयर पर बैठकर आप इस मंत्र का उपयोग या जप कर सकते हैं। इससे आप मानसिक बल पाएंगे दोस्तों, आपका मन बहुत ही एकाग्र रहेगा और शांत रहेगा, जो आपकी ऊर्जा को जरूर बढ़ाने वाले साबित होंगे ये मंत्र। दोस्तों, मैंने यहाँ पर हो सकते हैं प्रयोग नहीं किया क्योंकि ये मंत्र हंड्रेड परसेंट काम करते हैं, इसलिए मैंने आप यहाँ पर बिल्कुल श्योर श्योरिटी के साथ आपसे बात की है। दोस्तों, पहला मंत्र है क्लेशनाशक मंत्र, यानी कि यदि आप किसी भी तरह से परेशान हैं, एंजाइटी है या किसी तरह से दुख दुखी महसूस आप कर रहे हैं तो आप इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। कौन सा मंत्र है? कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः।
कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। दोस्तों, मंत्र का क्या प्रभाव होने वाला है? इस मंत्र का नित्य जाप करने से कलह और क्लेशों का अंत होकर परिवार में खुशियां वापस लौट आती हैं। दूसरा मंत्र है दोस्तों शांतिदायक मंत्र। शांति तो हर किसी को जरूरत होती है शांति की, तो आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। बहुत ही आसान और सिंपल मंत्र है दोस्तों। इस मंत्र का आप जाप कीजिए। इस मंत्र का क्या प्रभाव आपको देखने को मिलेगा ये भी जान लीजिए। हनुमान जी भी राम नाम का ही जप करते रहते हैं दोस्तों। कहते हैं राम से भी बढ़कर श्री राम का नाम है। इस मंत्र का निरंतर जप करते रहने से मन में शांति का प्रसार होता है, चिंताओं से छुटकारा मिलता है तथा दिमाग शांत रहता है। राम नाम के जप को सबसे उत्तम माना गया है मित्रों। यह सभी तरह के नकारात्मक विचारों को समाप्त कर देता है और हृदय को निर्मल बनाकर भक्ति भाव का संचार करता है। इसके अलावा दोस्तों जो तीसरा मंत्र है उसके बारे में हम बात करते हैं, जो है चिंता मुक्ति मंत्र। ओम नमः शिवाय। जी हाँ दोस्तों, इतना छोटा सा मंत्र है जो आपको हर चिंता से मुक्त करता है। ओम नमः शिवाय, इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। इसका कौन सा प्रभाव आपको देखने को मिलेगा? इस मंत्र का निरंतर जाप करते रहने से चिंता मुक्त जीवन मिलता है। जी हाँ दोस्तों, यह मंत्र जीवन में शांति और शीतलता प्रदान करता है। शिवलिंग पर जल व बिल्व पत्र चढ़ाते हुए शिव मंत्र बोलें व रुद्राक्ष की माला से जप भी कर सकते हैं आप। तीन शब्दों का यह मंत्र महामंत्र है दोस्तों, बहुत ही शक्तिशाली और बहुत ही कारगर है। चौथा मंत्र है संकट मोचन मंत्र। दोस्तों मंत्र है ओम हंग हनुमंते नमः। जी हाँ दोस्तों, ओम हंग हनुमंते नमः। ये मंत्र भी बहुत कारगर है दोस्तों। यदि दिल में किसी भी प्रकार की घबराहट हो, डर हो या आशंका हो तो नित्य निरंतर प्रतिदिन इस मंत्र का आप जाप करें और फिर निश्चिंत हो जाएं। किसी भी कार्य की सफलता और विजयी होने के लिए इस इस मंत्र का आप निरंतर जाप कर सकते हैं। यह मंत्र आत्मविश्वास भी बढ़ाता है दोस्तों। इसके अलावा हनुमान जी को सिंदूर, गुड़, चना चढ़ाकर इस मंत्र का नित्य स्मरण या जप सफलता व यश देने वाला माना गया है दोस्तों। बहुत ही कारगर उपाय है, आप ऐसा कर सकते हैं। प्रतिदिन हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं, गुड़ और चना का भोग लगाएं और इस मंत्र का स्मरण करें या मन ही मन इसका जाप करें, तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में जो सफलता आएगी, आपको जो यश मिलेगा उसके बारे में शायद ही आपने सोचा होगा। आप इसे ज़रूर कीजिए। यदि मृत्युतुल्य कष्ट हो रहा हो दोस्तों तो इस मंत्र का तुरंत ही जाप कर देना चाहिए। यानी कि बहुत ज़्यादा यदि आप कष्ट में हैं, आपके कोई प्रियजन कष्ट में है, तो उनसे बोलिए कि आप वह इस मंत्र का जाप जरूर करें। पांचवा मंत्र है दोस्तों शांति, सुख और समृद्धि हेतु। भगवान विष्णु के वैसे तो बहुत से मंत्र हैं, लेकिन यहाँ कुछ प्रमुख मंत्र हैं दोस्तों। इनमें से आप किसी भी मंत्र का जाप कर सकते हैं। आप मैं आपको इसमें दो मंत्र बता देती हूँ जो बहुत ही आसान है। ओम नमो नारायणाय या श्रीमन नारायण नारायण हरि हरि। आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। क्या बोल सकते हैं आप?
ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ये मंत्र बोल सकते हैं, या फिर बोल सकते हैं श्रीमन नारायण नारायण हरि हरि, श्रीमन नारायण नारायण हरि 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 हरि, श्रीमन नारायण नारायण हरि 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 हरि। आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं दोस्तों। आप देखेंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा इस मंत्र को जाप करने में भी और आपके बिगड़े काम भी बनने लगेंगे। इसके अलावा दोस्तों आप जो अगला उपाय है, अगला जो मंत्र है वह है त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं देव देव। ये भी मंत्र आप जप कर सकते हैं दोस्तों। इसका क्या प्रभाव होने वाला है? भगवान विष्णु को जगत पालक माना जाता है, वे ही हम सभी के पालनहार हैं। इसलिए पीले फूल व पीला वस्त्र चढ़ाकर उस, ये इस वाले मंत्र को आप किसी एक जो भी मैंने आप मंत्र बताए इनमें से कोई एक मंत्र, आपको सारे नहीं जप करने, उनमें से कोई एक मंत्र आप स्मरण करते रहें, जप करते रहें, मानसिक जाप भी आप कर सकते हैं। इससे आपके जीवन में सकारात्मक विचार और घटनाओं का विकास होने लगेगा, आपका जीवन खुशहाल बन जाएगा। और विष्णु और लक्ष्मी माँ की पूजा एवं प्रार्थना करते रहने से सुख और समृद्धि का विकास होता है। दोस्तों छठा मंत्र है मृत्यु पर विजय के लिए महामृत्युंजय मंत्र। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम। इस मंत्र का जाप करना दोस्तों आपके बिगड़े काम को बना देता है। तो इस मंत्र का आप पूरा जाप कीजिए। पूरा मंत्र है ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनाय मृत्योर्मुक्षी मामृतम। तो इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। शिव का महामृत्युंजय मंत्र मृत्यु व काल को टालने वाला माना जाता है, इसलिए शिवलिंग पर दूध मिला जल धतूरा चढ़ाकर यह मंत्र हर रोज बोलना संकट मोचक होता है। दोस्तों यदि आपके घर का कोई सदस्य अस्पताल में भर्ती है या बहुत ज़्यादा बीमार है तो नियम पूर्वक इस मंत्र का आप सहारा ले सकते हैं। बस शर्त यह है कि इसे जपने वाले को शुद्ध और पवित्र रहना जरूरी है, अन्यथा यह मंत्र अपना असर छोड़ देता है। दोस्तों सातवां मंत्र है सिद्धि और मोक्षदायी गायत्री मंत्र। जी हाँ दोस्तों, हम सभी इस मंत्र को जानते हैं। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। दोस्तों यह दुनिया का एकमात्र ऐसा मंत्र है जो ईश्वर के प्रति ईश्वर का साक्षी और ईश्वर के लिए है। यह मंत्रों का मंत्र सभी हिंदू शास्त्रों में प्रथम और महामंत्र कहा गया है। हर समस्या के लिए मात्र यह एक ही मंत्र कारगर है। बस शर्त यह है कि इसे जपने वाले को शुद्ध और पवित्र रहना जरूरी है, अन्यथा यह मंत्र अपना असर छोड़ देता है। दोस्तों इन बातों का आपको ध्यान रखना है। दोस्तों अगला मंत्र है आठवां मंत्र, सम, समृद्धिदायक मंत्र इसे कहा जाता है। ओम गंग गणपते नमः। जी हाँ दोस्तों, देखने में बहुत छोटे छोटे मंत्र हैं पर इनके प्रभाव बहुत ही आश्चर्यजनक मिलते हैं। दोस्तों इनमें से बहुत सारे मंत्रों का जाप मैंने खुद भी किया है और इसकी वजह से मेरे जीवन में जो परिवर्तन आए, शायद ही मेरे पास शब्द हो उनको आप तक बताने के लिए। मैंने अपने जीवन में जितने भी पवि-, जितने भी परिवर्तन पाए हैं, जो भी कुछ मैंने ईश्वर से पाया है, वो सब इन्हीं मंत्रों का प्रभाव है दोस्तों। तो मेरा आपसे अनुरोध है, मेरा आपसे प्रार्थना है कि यदि आप भी कष्ट उठा रहे हैं तो आप बिल्कुल मत उठाइए, आप इनमें से किसी भी मंत्र का जाप कीजिए दोस्तों। सारे मंत्र बहुत अच्छे हैं, हनुमान जी का कर सकते हैं आप, जो भी छोटे मंत्र आपको लगे उनका प्रयोग आप कर सकते हैं, उनका जाप कीजिए दोस्तों। आप चलते फिरते उठते बैठते जब भी आपको याद आए आप तब कर सकते हैं इस मंत्र का प्रयोग। भगवान गणेश को विघ्नहर्ता माना गया है। सभी मांगलिक कार्यों की शुरुआत में श्री गणेशाय नमः मंत्र का उच्चारण किया जाता है। मित्रों, उक्त दोनों मंत्रों को गणेश जी को दूर्वा व चुटकी भर सिंदूर व घी चढ़ाकर कम से कम 100 बार जाप करना चाहिए। इससे जीवन में सभी तरह के शुभ और लाभ की शुरुआत होती है। नौवां मंत्र है दोस्तों, अचानक आए संकट से मुक्ति हेतु। कभी-कभी दोस्तों हमारे जीवन में अचानक से कष्ट आने शुरू हो जाते हैं, तो आप इस मंत्र का उपयोग जाप कर सकते हैं। कालिका का यह अचूक मंत्र है दोस्तों, इसे मा, इसे माता जल्दी से सुन लेती हैं, लेकिन आपको इसके लिए सावधान रहने की जरूरत है। जी हाँ दोस्तों, इस मंत्र को माता बहुत जल्दी सुनती हैं, तो इस मंत्र का जाप करते समय आपको बहुत सावधान रहने की जरूरत है। आजमाने के लिए मंत्र का इस्तेमाल आप ना करें, बिल्कुल भी आप ये ना देखें कि मैं इस मंत्र को आजमा लूँ, क्योंकि माँ कालिका मंत्र को बहुत जल्दी सुन लेती हैं और तुरंत इसका प्रभाव आपको देखने को मिलता है। यदि आप काली के भक्त हैं तो ही आप इस मंत्र का जाप करें। ओम कालिके नमः। इसके अलावा दूसरा है ओम ह्रीं श्रीं क्रीं परमेश्वरी कालिके स्वाहा। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही कारगर मंत्र है। और दोस्तों जब भी आप काली का मंत्र का जाप करते हैं तो आपका मन शुद्ध होना चाहिए। आपके मन में सिर्फ एक विचार होना चाहिए, वो ऐसा विचार जिसके लिए आप जिस भी अभिष्ट कार्य के लिए आप इस मंत्र का जाप करें। इसके अलावा यदि आपके मन में उल्टे सीधे विचार आते हैं तो फिर ये मंत्र आपको नुकसान भी दे सकता है। दोस्तों इस मंत्र का कौन सा प्रभाव है? इस मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करने से आर्थिक लाभ मिलता है। इससे धन संबंधी परेशानी दूर होती है। माता काली की कृपा से सब काम संभव हो जाते हैं। 15 दिन में एक बार किसी भी मंगलवार या शुक्रवार के दिन काली माता को मीठा पान व मिठाई का भोग लगाते रहे दोस्तों, जब भी आप इस मंत्र का जाप करते हैं। इसके अलावा दसवां और लास्ट मंत्र है दो, दोस्तों दरिद्रता नाशक मंत्र। जी हाँ दोस्तों, कोई भी नहीं चाहता वह गरीब रहे, वो परेशान रहे। हम सभी चाहते हैं कि हमारे घर में पर्याप्त धन रहे जिससे हमारा जीवन आराम से गुजर सके। इसके लिए दोस्तों दरिद्रता, दरिद्रता नाशक मंत्र है ओम ह्रीं ह्रीं श्री लक्ष्मी वासुदेवाय नमः। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही कारगर उपाय है, बहुत ही कारगर मंत्र है, आप इसे जरूर कर कीजिए। ओम ह्रीं ह्रीं श्री लक्ष्मी वासुदेवाय नमः। इस मंत्र का आप जाप करें। इस मंत्र की 11 माला सुबह शुद्ध भगवा भावना से दीप जलाकर और धूप देकर जपने से धन सुख शांति प्राप्त होती है दोस्तों। खासकर धन के अभाव को दूर करने के लिए इस मंत्र का जाप करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आज के ये थे 10 मंत्र मैंने आपको बताए। इनमें से कौन सा मंत्र आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए।
और इसी तरह की नई नई जानकारियों के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा। वीडियो में आप अंत तक बने रहे, इसका आपको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।